नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? मेरे चैनल crochetandcraft में आपका स्वागत है। आज जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, बहुत अच्छी चीज़ लेकर आई हूँ। ये देखिए, ये बच्चों के लिए डेकोरेशन के वो लेकर आई हूँ। आप इसको इसमें होल में की चैन बना भी सकते हो, इसमें की चैन भी बना सकते हो। आप इसको डेकोरेशन के हिसाब से भी इस्तेमाल कर सकते हो, कैसे भी कर सकते हो। आज मैं आपके लिए ये लेकर आई हूँ, तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं। बहुत इंटरेस्टेड है ये बनाना भी, बहुत अच्छा लगता है इसको बना के। तो ठीक है, आइए बनाना शुरू करते हैं इसको। कैसे बनाते हैं हम, वो पायदान वगैरह उसके बनते हैं। और मुझे चाहिए फेविकॉल। आप ये वाला भी ले सकते हो, प्रॉपर फेविकॉल भी ले सकते हो, आपकी इच्छा, आप जो मर्जी ले लिए। अब मैंने ये लिया और मुझे चाहिए पानी कटोरी के अंदर थोड़ा सा, और मिलाने के लिए चम्मच ले लो या फॉग ले लो, आप कुछ भी ले लो। तो ये चीज़ मुझे चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं इसको बनाना। पहले मैं सर्कल बना रही हूँ इसका। आप मैजिक रिंग भी बना सकते हैं इसमें। आपको मैं मैजिक रिंग बनाना बता देती हूँ। ये देखिए, मैंने एक पिछली वीडियो में भी आपको बनाना सिखा रखा है पहले। ये मैं इसको उनको लपेटूंगी। ये देखिए, ये इस तरह से मैं फंदा बनाऊंगी। अब मुझे क्या करना है, इसके ऊपर सोलह या अट्ठारह डबल crochet बनाने हैं। एक, दो, तीन। मैं आपको ये बना के डबल crochet बना के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मैंने सोलह ले लिए हैं। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं इसको, जो मेरा ये धागा है, इसको मैं खींच दूँगी। ये देखिए, ये मैं इसको खींच दूंगी टाइट से। इतना भी टाइट नहीं खींचना कि ये टूट जाए। फिर उसके बाद ये मैं यहाँ पे जोड़ दूंगी। ये पहले वाले से इसको यहाँ पे ज्वाइन कर दूंगी। ये देखिए, ये मेरा सर्कल बन गया, ये मैजिक रिंग बन गया। अब मुझे क्या करना है, देखिए, एक, दो, तीन, तीन चैन लेनी है, इसमें एक फालतू लेनी है, चार चैन लेनी है टोटल। और इस पे एक पे डबल crochet, फिर एक चैन, फिर डबल crochet, फिर एक चैन, फिर एक डबल crochet. इस तरह से ये मुझे आठ बार बनाना है। ये मैं आठ बार आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मेरा इस तरह से आ गया है। अब मैं क्या करूँगी, इसको पलटूंगी, पलट के तीन चैन लूँगी, एक, दो, तीन चैन लेनी है मुझे। फिर ये जो मैंने जालियाँ ली थी, एक इसमें चैन ली थी, इसके अंदर एक डबल crochet, फिर इसके ऊपर एक डबल crochet, डबल crochet के डबल crochet, देखिए। फिर इसके ऊपर डबल crochet अंदर, ये देखिए। ये मैंने यहाँ पे आठ लिए थे तो ऊपर मुझे सोलह करने हैं। तो मैं आपको ये सोलह करके बताती हूँ। ये देखिए, ये मैंने इस तरह से बना लिया है। अब आपको ये मैं बताती हूँ, ये मैंने बनाया कैसे है। इसमें एक डबल crochet, एक चैन, एक डबल crochet, एक चैन, इस तरह से सोलह डबल, यहाँ पे आठ लिए हैं, यहाँ पे सोलह लिए हैं। सोलह का मैंने रिंग बनाया है, आठ डबल crochet यहाँ पर लिए हैं, सोलह डबल crochet यहाँ पे लिए हैं, सोलह डबल crochet आठ नौ चैन यहाँ पे लिए हैं। अब उसके बाद मुझे क्या करना है, अब तीन चैन लेनी है, तीन और दो दो फालतू लेनी है। ये देखिए, अब मुझे क्या करना है, इसी के अंदर से लेना है। ये देखिए, दो चैन, एक डबल crochet, ये इस तरह से लेना है मुझे। तो ये मैं आपको पूरी लाइन करके बताती हूँ। ये देखिए, मैंने बना लिया इस तरह से। अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पर सारे में जो मैंने दो दो चैन लिए, उसके अंदर एक के अंदर एक इस पर डबल crochet, उस पर एक सिंगल स्टिच, इसके अंदर डबल दो स्टिच। ये देखिए, एक चैन लूंगी, इसी के ऊपर एक लूंगी पहले, फिर उसके बाद ये दो चैन ली थी, इसके अंदर दो सिंगल स्टिच लूंगी, देखिए। फिर डबल crochet के ऊपर स्टिच, ये देखिए, फिर यहाँ पे दो, ये देखिए, ये इस तरह से करके ये मैं आपको पूरी लाइन करके मैं बताती हूँ। ये देखिए, ये मेरा इस तरह से कंप्लीट हो गया ये। अब मैं यहाँ पे इसको कट कर दूंगी, जैसे मैं इसको कट कर दूंगी और यहीं पर इसको बंद कर दूंगी, देखिए। और मैं इसको धागे को अंदर ले लूँगी यहीं पर ही, ताकि मुझे बाद में परेशानी ना हो। ये अब मैं इसको बिल्कुल, ये मेरा एक पोर्शन कंप्लीट हो गया। ये देखिए, अब मेरे को, आप इसको दो कलर में भी बना सकते हो, वो आपकी इच्छा के ऊपर है। अब ये देखिए मैं क्या करूँगी, इसको यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पाँच ही पे मैं इसको ज्वाइन करूँगी उनको। ये देखिए, और एक के अंदर यहाँ पे जाली के अंदर एक, दो, तीन, हर एक में दो दो डबल crochet लूँगी। ये दो, एक, दो, फिर एक चैन, एक, दो, फिर एक चैन, फिर दो डबल crochet, फिर एक चैन। ये मुझे इसी तरह से छह जगह बनाना है, छह जाली में बनाना है। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक और छः, एक, दो, ये देखिए। फिर मैं यहाँ पे तीन चैन लूँगी, ये मेरा इस तरह से आएगा कुछ, ये देखिए। फिर अब मुझे क्या करना है, इसके अंदर यहाँ पे मैंने डबल क्रोशिया ले दिया है और यहाँ पर भी ले दिया है। ये देखिए, अब इसके अंदर मैं क्या करूँगी, एक, दो, फिर एक दो जाली, दो चैन, फिर दो डबल crochet, एक, दो। ये देखिए, ये मुझे इस तरह से बनाना है। फिर ये वाला छोड़ के जाली और ये वाली छोड़ के फिर मैं बीच में बनाऊंगी। देखिए, एक, दो, फिर दो चैन, फिर दो डबल crochet. ये टोटल मुझे तीन जगह बनाना है, एक, दो और ये बीच में तीन। ये देखिए, फिर यहाँ पर ये देखिए, फिर दो चैन, फिर दो डबल crochet. ये देखिए, फिर इसके ऊपर यहाँ पे ये डबल crochet आ जाएगा, एक ये डबल crochet आ जाएगा। ये देखिए, ये इस तरह से आएगा। यहाँ मुझे ये एक दो तीन, ये मुझे तीन लाइन करनी है, मैं तीन लाइन करके आपको बताती हूँ। ये देखिए मेरा हो गया। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर नीचे एक के अंदर जैसे मैंने ये दो लिए हैं, फिर मुझे लास्ट में तीन बार लेना है, तीन डबल crochet दो चैन, तीन डबल crochet दो चैन। ये मेरी लास्ट हो रही है लाइन। और साथ में मुझे किनारी भी बना लेनी है। किनारी मैं बता देती हूँ आपको, एक दो तीन चार, ये किनारी मैंने पहले भी बता रखी है आपको। ये देखिए, फिर उसके बाद ये इसमें ये देखिए तीन डबल crochet, एक दो तीन चार, ये देखिए, फिर ये आ गया तीसरा, फिर उसके बाद एक दो तीन चार, ये किनारी, ये इस तरह से ही मुझे यहाँ पे ये पूरा बना लेना है। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ अब मुझे क्या करना है। देखिए मेरा कंप्लीट हो गया। अब मैं इसको यहीं पे कट कर दूंगी। ये देखिए, तो यहीं ज्वाइन कर दूंगी और इसको धागे को सारे को अंदर ले लूँगी ताकि ये अटके ना। ये देखिए, ये मैंने ये बना दिया डॉल। तो यहाँ पे अब मुझे ऊपर इसका हैंग करने के लिए लगाना है। तो ये देखिए सेंटर में मैं बांधूंगी, इधर पाँच या छः चैन, आप जितनी मर्जी है, आपको जितना भी बड़े के हिसाब से हैंग करनी है लटकाने के लिए, वैसे आप कर सकते हैं। ये देखिए मैं इसमें सिर्फ छः या सात बनाऊंगी चैन, एक तीन चार पाँच छः सात, और इसको वापसी इधर ही जोड़ दूंगी। ये देखिए, फिर मैं इसको कट कर दूंगी। ये देखिए, ये यहाँ पे, अब इसको मैं सारे जॉइंट अंदर कर लूँगी।
अब मैं क्या करूँगी, अब मुझे पानी लेना है। पानी के अंदर मुझे फेविकॉल डाल लेना है। दो चम्मच के करीब इसमें आप फेविकॉल डाल लेंगे। ये देखिए, दो चम्मच के करीब आप फेविकॉल डाल लेंगे इसमें। और इसमें थोड़ा सा रह गया, इस वजह से इसमें थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। मैं आपको थोड़ा ही डाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए, इसको करके फिर हम इसको डिप कर देंगे इसके अंदर। पूरे को बनाने के बाद डिप कर लेंगे। बिल्कुल अच्छी तरह इसको एब्जॉर्ब होने देंगे फेविकॉल को। इसमें पानी के अंदर, ये देखिए, कपड़े के अंदर, ये देखिए, बिल्कुल एब्जॉर्ब हो जाएगा ये। फिर इसको किसी भी कपड़े के ऊपर मैं सुखा दूँगी। कपड़े ले लो आप साफ सा, क्योंकि ये चिपकेगा नहीं। कहीं आप सोचो मैंने कपड़ा बोला है तो ये चिपक जाएगा, नहीं, बिल्कुल नहीं चिपकेगा कपड़े के ऊपर भी ये। ये देखिए, ये हो गया। ये देखिए, ये इस तरह से आ जाएगा। और इसको आप किसी भी चीज़ के ऊपर सुखा देंगे। कोई बॉक्स ले लो, कोई भी चीज़ ले लो, इसके ऊपर डाल देंगे। अब ये सूख जाएगा, सूख के थोड़ा इस तरह से स्टफ हो जाएगा इसका टाइट टाइट। अब आप बताइए आपको ये बताने बनाने का तरीका आपको कैसा लगा है। अगर आपको ये पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि ये आपको कैसा लगा है। और जो भी मेरे नए दर्शक हैं, ऐसी नई नई चीज़ बनाना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद।